तो बात करेंगे मेष लगन वालों के लिए अभी मई का महीना कैसा बीतेगा। जो कुंडली अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये कुंडली मई के हिसाब से ही बनाई गई है, फिर भी गोचरीय स्थितियों के अनुसार कुंडली के ग्रहों की जो व्यवस्था है उसमें भी कुछ परिवर्तन हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम आगे बढ़ने से पहले देखेंगे गोचर को, इसके बाद कुंडली के हिसाब से आगे बढ़ेंगे। बात करें अगर यहाँ सबसे पहले सूर्य की, तो 15 मई तक इनका गोचर मेष राशि में रहेगा। इसके बाद ये वृषभ राशि में जाएंगे। बुध 14 मई तक वृषभ में वक्री रहने वाले हैं। शुक्र मिथुन राशि में गोचर करने वाले हैं। मंगल 10 मई से कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और इस महीने में ये लगभग कर्क राशि में ही रहने वाले हैं, तो ये नीच की स्थिति में रहेंगे इस महीने में। गुरु अभी मेष में गोचर कर रहे हैं, शनि कुंभ में गोचर कर रहे हैं, चंद्रमा 1 मई को सिंह राशि में गोचर करेंगे, Rahu मेष में गोचर कर रहे हैं और Ketu तुला में गोचर कर रहे हैं। तो ये गोचरीय स्थितियां जहां पर आप देख सकते हैं कौन सा ग्रह कहाँ गोचर कर रहा है। अब हम बात करेंगे चार्ट के हिसाब से। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ लग्नेश को। लग्नेश आपके मंगल हैं और मंगल की स्थिति बनेगी आपके फोर्थ हाउस में। अब मंगल आपके अष्टमेश भी हैं, इस वजह से देखिए फैमिली के साथ आपके रिलेशंस प्रभावित होंगे। फैमिली में कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा हो पहले से तो वो ज़्यादा बढ़ सकता है। प्रॉपर्टी वगैरह के लिए कुछ विवाद हो सकते हैं फैमिली वालों के साथ। साथ ही आपका मन अच्छा नहीं रहेगा इस मंथ में। देखा जाए तो मन में काफ़ी सारी ऐसी भावनाएं जो कि फालतू के जो इमोशंस होंगे और कुछ ऐसी फालतू की अटैचमेंट्स जो होंगी काफ़ी आपको परेशान कर सकती हैं। इसके अलावा मंगल यहाँ से अपने वो देखेंगे, सबसे पहले तो वो सप्तम भाव को ही आपके देखेंगे, तो जीवन साथी के साथ भी थोड़ा बहुत मनमुटाव होने के चांसेस बनेंगे। मंगल देखेंगे आपके टेंथ हाउस को। टेंथ हाउस को देखने की वजह से आपके बॉस के साथ संबंध अच्छे नहीं रहने वाले। करियर में थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी और विशेषकर आपको आपके व्यवहार को लेकर ज़्यादा परेशानी आ सकती है। मंगल का एस्पेक्ट रहेगा आपके लाभ स्थान पे भी, जहां शनि गोचर कर रहे हैं। ऐसे में कुछ आपके दोस्तों के साथ आपके मनमुटाव हो सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं शुक्र के बारे में। शुक्र जो कि सेकंड लॉर्ड और सेवंथ लॉर्ड बनते हैं। शुक्र का गोचर होगा आपके थर्ड हाउस में। थर्ड हाउस में इनका गोचर होने से आपको क्रिएटिव वर्क में फायदा मिल सकता है इसका। इसके अलावा आपकी जो भी कोई हॉबीज है, हॉबीज वगैरह और कुछ ऐसी क्रिएटिव हॉबीज जो आपके जिसमें आप काम करना चाहते हैं, तो आप ऐसे फील्ड में फ़ायदा उठा सकते हैं शुक्र के गोचर का। साथ ही थोड़ा सा फैमिली का जो मैटर है उसमें ज़्यादा आपको यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल सकती है। शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन भी इस मंथ में होगा, जो कि आपके लिए धन संबंधी मामलों में काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। तो यहाँ दोनों तरफ ही क्रिएटिविटी नजर आती है। अगर देखिए वाणी का जो स्थान है सेकंड हाउस, तो उसका लॉर्ड आपके थर्ड हाउस में और थर्ड लॉर्ड आपका सेकंड हाउस में गोचर करेंगे। इस वजह से भले ही आप एक अच्छे सिंगर हैं, भले ही आप में कोई और क्रिएटिविटी है, तो ज़्यादातर आपको इन सब से फ़ायदा हो सकता है। आप बहुत अच्छी सिंगिंग कर सकते हैं और भी किसी भी प्रकार की आप कोई क्रिएटिविटी कर सकते हैं।
अब शुक्र का जो एस्पेक्ट है वो रहेगा आपके नाइन्थ हाउस पे। नाइन्थ हाउस पे इनका एस्पेक्ट रहने से कहीं ना कहीं कोई लंबी दूरी की यात्रा के चांस बनेंगे आपके अपने रिलेटिव्स के साथ या फिर आपके भाई बहनों के साथ। साथ ही शुक्र आपके थर्ड हाउस में रहेंगे तो आपके सभी से संबंध अच्छे रहने वाले हैं, कोई विशेष परेशानी यहाँ नहीं होने वाली। इसके अलावा आप इस मंथ में अपनी जो हॉबीज़ हैं उनको ज़्यादा प्राथमिकता देंगे कहीं ना कहीं, और कैरियर के लिए अगर देखा जाए तो ये स्थिति अच्छी ही है वैसे, बट आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है अपने कामकाज में। इसके बाद बात करेंगे बुध के बारे में। बुध का गोचर हो रहा है वृषभ में, और बुध का गोचर विशेषकर अगर आपका कोई इस मंथ में इंटरव्यू वगैरह है तो उसमें ज़्यादातर आपको हेल्प करेगा। लेकिन 14 मई तक की स्थितियों में बुध वक्री नजर आते हैं। ऐसे में 14 मई तक अगर आपका कोई इंटरव्यू है तो वहां पर आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं। इसके बाद आपके जो बुध के रिजल्ट होंगे काफ़ी अच्छे होंगे। साथ ही बुध यहाँ पे सिक्स्थ लॉर्ड होके भी हैं, तो सिक्स्थ लॉर्ड होने की वजह से कहीं ना कहीं कोई लोन वगैरह लेने की समस्या या ऐसी कोई दिक्कत आपको आ सकती है। पहले से अगर आपने कोई लोन वगैरह लिया हुआ है तो उसको चुकाने की पूरी कोशिश जरूर करें। साथ ही बुध का एस्पेक्ट रहेगा आपके एट्थ हाउस पे। एट्थ हाउस पे इनका एस्पेक्ट रहने से आपका कुछ रिसर्च वर्क है या कोई अकल्ट से जुड़ा हुआ वर्क है तो उसमें फायदा दे सकते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, चंद्रमा के बारे में बात करेंगे। चंद्रमा जो कि फोर्थ लॉर्ड है, इनका गोचर होगा आपके फिफ्थ हाउस में। फिफ्थ हाउस में इनका गोचर होने से शुरुआत में संतान पक्ष की चिंता थोड़ी आपको ज़्यादा रह सकती है। आपका किसी से कोई प्रेम संबंध है तो उनकी तरफ आपका रुझान ज़्यादा रह सकता है। चंद्रमा का पंचम में गोचर आपके लिए शुरुआत में अच्छा ही होगा, कोई विशेष प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन चंद्रमा यहाँ पर शनि के द्वारा एस्पेक्ट किए जा रहे हैं, इस वजह से आपके निर्णय लेने की क्षमता पर इसका प्रभाव अवश्य पड़ सकता है। इसके अलावा देखा जाए तो चंद्रमा का ये गोचर कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा इमोशनल बनाएगा, तो यहाँ आपको चंद्रमा पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, सूर्य के बारे में बात करते हैं। देखिए, सूर्य पंचमेश है और इनका गोचर होगा लगभग 15 तारीख तक आपके लगन में। सूर्य का लगन में गोचर होने से कहीं ना कहीं आप अपने आप को ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे, थोड़ा सा घमंड की समस्या, ईगो की समस्या आ सकती है। तो सूर्य का लगन का जो गोचर रहेगा कहीं ना कहीं आप खुद को ज़्यादा अहमियत देने वाले हो। साथ ही ऐसे में जीवन साथी के साथ मनमुटाव होने की संभावना ज़्यादा बनेगी, आपके मैरिज के भी चांसेस इस मंथ में बनेंगे। साथ ही अगर आपका किसी से कोई प्रेम संबंध है तो आपके लव अफेयर जिनके साथ है उनके साथ मैरिज होने के चांसेस बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर पंचमेश का संबंध बनेगा आपके सेवन्थ हाउस से और सूर्य आपके पंचमेश हैं ही। साथ में यहाँ गुरु भी गोचर कर रहे हैं।
अब देखा जाए तो ये जो स्थिति है, गुरु चांडाल योग भी यहाँ पे क्रिएट हो रहा है और ऐसी कंडीशन में आपका ये ईगो प्रॉब्लम्स बढ़ा सकता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को अहमियत देंगे ऐसा नज़र आता है और इस वजह से कुछ आपके रिलेशंस भी किसी ना किसी से बिगड़ सकते हैं, चाहे वो आपके पार्टनर से बिगड़े, चाहे वो आपके किसी और रिलेटिव से बिगड़े। तो ऐसे में आपको यहाँ ध्यान रखना है, आपको एक बैलेंस्ड लाइफ जीना है इस मंथ में और बहुत ज़्यादा हाई आपको नहीं सोचना। इसके अलावा हेल्थ का कोई आपको इश्यू नज़र नहीं आएगा इस मंथ में। हेल्थ का अगर पहले से कोई इश्यू चल रहा है तो हेल्थ आपकी अच्छी होगी। साथ ही आपका जो रुझान है संतान पक्ष की तरफ थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, कोई लंबी यात्रा वगैरह, कोई विदेश यात्रा करने की तरफ आपका चांस बनेगा। साथ ही यहाँ पर आपको विवाह होने के चांसेस अब आपके बनने लगे हैं। तो विवाह जो जिन जातकों का नहीं हुआ मेष लगन वालों का, उनको इसके बारे में तैयारी करनी चाहिए, इसके बारे में ध्यान देना चाहिए। अब गुरु का एस्पेक्ट आपके क्योंकि सेवन्थ हाउस पे है और सूर्य का भी है, तो देखिए मनमुटाव तो आपका ऑलरेडी होगा जीवन साथी के साथ, बट कुछ हद तक अगर आप कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं तो स्थितियाँ कंट्रोल में रह सकती हैं। उसके बाद सूर्य जा रहे हैं आपके सेकंड हाउस में। सूर्य जब सेकंड हाउस में जाएँगे तो धन वृद्धि के चांसेस बनेंगे। साथ ही आप अपनी फैमिली को कंट्रोल करने की ज़्यादातर कोशिश करेंगे, तो ऐसा ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, वरना फैमिली के साथ आपके संबंध बिगड़ सकते हैं। सूर्य और बुध का यहाँ पर बुधादित्य योग बनेगा, जो कि धन संबंधी मामलों में आपकी काफ़ी अच्छी हेल्प करेगा। साथ ही अब आगे बढ़ जाते हैं हम और बात कर लेते हैं गुरु के गोचर की। गुरु का गोचर हो रहा है आपके लगन में, गुरु आपके नवमेश है और बारहवें घर के भी स्वामी। तो जैसे कि मैंने आपको बोला, यहाँ पर आपको विदेश में सेटल होने के, विदेश जाने के चांसेस भी बनेंगे। साथ ही साथ उच्च अध्ययन के लिए स्थिति काफ़ी अच्छी नजर आती है और क्योंकि गुरु अपने भाव को यहाँ से देख भी रहे हैं, इसलिए आप लकी भी काफ़ी ज़्यादा रहने वाले हो। तो आपका लक साथ देगा, पिता के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। साथ ही साथ आपको आध्यात्मिक कार्यों में रुझान बहुत ज़्यादा रहने वाला है। तो आपका अगर आप चाहते हैं, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट चाहते हैं, तो आप इसके लिए ट्राई कर सकते हैं। साथ ही साथ कोई लंबी धार्मिक यात्रा के लिए आपको निकलना हो, उसका प्लान जरूर करें। साथ ही देखिए, जो स्टूडेंट्स उच्च अध्ययन से जुड़े हुए हैं, जो स्टडी वगैरह कर रहे हैं, उनको थोड़ा सा फोकस यहाँ ज़्यादा रखना पड़ेगा, क्योंकि पंचमेश का जो गोचर है वो भी लगन में ही है और यहाँ पर आपका जो गुरु है, गुरु का भी लगन में गोचर हो रहा है। इस वजह से स्टडी में अच्छे रिजल्ट आने के चांसेस ज़्यादा हैं यहाँ पर। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे अपने आप को स्टडी में प्लान करते हो। साथ ही अब हम यहाँ पर देखें तो क्योंकि गुरु वो बारहवें घर के स्वामी है, तो आध्यात्मिक यात्रा वो आपको दे ही सकते हैं और आध्यात्मिक रुझान बहुत ज़्यादा आपका रहेगा यहाँ पे।
तो इस प्रकार की कुछ स्थितियाँ बन सकती हैं। बात करते हैं शनि के बारे में। शनि जो कि टेंथ लॉर्ड और इलेवेंथ लॉर्ड होकर आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं, इनका ये गोचर आपको धन संबंधी मामलों में एक बैलेंस स्थिति में रखेगा। हालाँकि कुछ दोस्तों के साथ जरूर आपके संबंध उदासीनतापूर्ण रह सकते हैं, कुछ मनमुटाव वाली स्थितियाँ देखने को मिल सकती हैं, लेकिन शनि का गोचर आपको कहीं ना कहीं से धन की व्यवस्था करके देगा। थोड़ा बहुत पैसा आपको आता ही रहेगा, भले ही वो आपकी नीड्स के अकॉर्डिंग हो या ना हो, बट कुल मिलाकर शनि का गोचर आपके लिए अच्छा कहा जाएगा। शनि यहाँ से देखेंगे आपके लगन को, लगन को जब वो देख रहे हैं तो थोड़ी बहुत आपके हेल्थ को प्रॉब्लम वो कर सकते हैं और वो थोड़ा बहुत आपको स्लो कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर उनका एस्पेक्ट रहेगा फिफ्थ हाउस पे, तो फिफ्थ हाउस से जुड़े हुए कुछ कार्यों में आपको बाधा पहुँच सकती है या कार्य काफी देरी से बन सकते हैं। इसके अलावा शनि देख रहे हैं एट्थ हाउस का, एट्थ हाउस को देखने की वजह से भी यहाँ पर कुछ मामलों में आपको यहाँ पर निराशा नजर आ सकती है अष्टम भाव से जुड़े हुए मामलों में, जैसे कि पैतृक संपत्ति या आपके अपने इन-लॉज के साथ संबंध। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ जाते हैं और बात कर लेते हैं कुछ अच्छे और ख़राब दिनों की। मेष लगन वालों के लिए देखा जाए तो मई महीने में काफ़ी सारे अच्छे दिन निकल के आ रहे हैं। इसमें से 8, 9, उसके बाद 19, 20 और 24 से 28 तारीख तक ये दिन आपके लिए काफ़ी अच्छे, काफ़ी बेहतर रहने वाले हैं। तो जिन जातकों का भी कोई विशेष महत्वपूर्ण काम हो, इन दिनों में आप ट्राई कीजिए, आपका काम अवश्य बनेगा। साथ ही कुछ खराब दिनों की जहाँ तक बात है, खराब दिनों में देखा जाए तो सबसे पहले चंद्रमा का गोचर जब कन्या में होगा तो 2 और 3 तारीख को आपको कैरियर को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंता रह सकती है। अपने डेली के काम को आप संभाल नहीं पाएंगे, काफ़ी कुछ आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। 2 और 3 तारीख को फालतू के कुछ खर्चे हो सकते हैं, हेल्थ इश्यूज वगैरह की वजह से भी आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है। उसके बाद चंद्रमा का गोचर जब वृश्चिक में होगा 6 और 7 तारीख को, तो ये दौरान आपको मानसिक तनाव की समस्या ज़्यादा रहेगी, मन में भय रह सकता है, दुर्घटना वगैरह हो सकती है, इन सब का आपको ध्यान रखना होगा। चंद्रमा का गोचर जब 15 और 16 को आपके 12वें भाव में मीन राशि में होगा, इस दौरान आपके लिए गए डिसीजंस गलत जा सकते हैं। आपको अचानक कोई ना कोई बड़ा खर्चा करना पड़ सकता है, माताजी के साथ संबंध अच्छे नहीं रहेंगे। 15 और 16 को उनकी हेल्थ का भी इश्यू आ सकता है। तो कुल मिलाकर ये कुछ दिन ऐसे हैं जो आपके लिए खराब जा सकते हैं मई के महीने में। फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।